हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मिथिलेश कुमार और आपका स्वागत करता हूं Udit Academy के यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि आपको पता है कि UP Polytechnic Group E यानी D. Pharma Entrance exam की तैयारी के लिए हम लोगों ने Biology का 500 प्लस प्रश्नकाल series चलाया है, जो कि बहुत अच्छे तरीके से चल रहा है और उसका आज ये 24वां वीडियो है। और आज के 24वें वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ Biology का एक बेहद खास और इम्पॉर्टेंट चैप्टर करने वाले हैं, वो है जैव प्रौद्योगिकी के सिद्धांत एवं प्रक्रम। इसका पार्ट वन है, इंग्लिश में बोले तो बायोटेक्नोलॉजी प्रिंसिपल एंड प्रोसेस। ये चैप्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि है छोटा सा चैप्टर, लेकिन आपको कम से कम दो से तीन क्वेश्चन का वेटेज रखेगा आपके एग्जाम में। बहुत ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आया, मतलब दो से तीन क्वेश्चन तो कम से कम देखने को मिलेगा। छोटा चैप्टर क्वेश्चन ज़्यादा, इस तरीके से आपके लिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, तो इस चैप्टर में बेसिकली पढ़ना क्या है, तो आपको नाम से पता चल रहा होगा बायोटेक्नोलॉजी मतलब हुआ कि बायोटेक्नोलॉजी मतलब हुआ कि हम लोग बायो में, जीव में टेक्नोलॉजी, जीवों में क्या चीज़ यूज कर रहे हैं, टेक्नोलॉजी यूज कर रहे हैं। जैसे कि जेनेटिक इंजीनियरिंग। जेनेटिक इंजीनियरिंग अब क्या होता है, जैसे मैं आपको एक एग्जांपल समझाता हूँ कि यदि राम, ये ऐसा होता नहीं है, बस एक एग्जांपल देता हूँ मैं कि राम है और श्याम है। राम पढ़ने में बहुत तेज़ है, उसका दिमाग बहुत तेज़ है, ठीक है, लेकिन श्याम, श्याम का क्या है कि उसको मेहनत करता है लेकिन उसका दिमाग तेज़ नहीं है। तो राम में भी एक अच्छा कैरेक्टर है और श्याम में भी एक अच्छा कैरेक्टर है, तो दोनों में से तो कोई बे-, सबसे बेस्ट हुआ नहीं। तो करेंगे क्या हम लोग, राम का जो मेहनत करने वाला कैरेक्टर है उस जीन को ले लेंगे, मेहनत वाला जीन, और श्याम का जो दिमाग तेज है उसका वो वाला जीन ले लेंगे और उस दोनों जीन को मिला के एक नए आदमी को बनाएंगे। तो वो कैसा आदमी होगा, वो उसमें मेहनत करने का भी क्षमता होगा और दिमाग भी तेज होगा। तो इस तरीके से सबसे, इस तरीके से क्या होगा, सबसे बेस्ट प्रोडक्ट देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से ही बायोटेक्नोलॉजी का उपयोग किया जाता है। ऐसा मैं समझाने के लिए बोला, लेकिन ऐसा इंसानों में नहीं किया जाता है। पेड़ पौधे के फसल के उप-, उपजाऊ बनाने के लिए, गाय बकरी भैंस इस सब के दूध को बढ़ाने के लिए ऐसा उपयोग में लाया जाता है, जिसको हम लोग हाइब्रिडाइजेशन भी कहते हैं। ठीक है, तो आपको उतना नहीं समझना है। इस चैप्टर में आपको मेनली फोकस करना है कि क्वेश्चन क्या आ रहा है। आप हर इस चैप्टर में थोड़ा सा हर, हर वर्ड जो होगा ना, थोड़ा हार्ड वर्ड होगा, तो आपको वर्ड के हार्डनेस पे नहीं जाना है, आपको सीधा वो वर्ड ध्यान में रखना है और उससे क्या क्वेश्चन आएगा उससे मतलब रखना है। ठीक है, क्योंकि ये बहुत वास्ट टॉपिक है जेनेटिक इंजीनियरिंग, पता ही है कि आपको ये, क्योंकि इसी चैप्टर के कारण बायोटेक्नोलॉजी का ही यूज करके कोरोना का वैक्सीन वगैरह, कोई भी चीज़ वैक्सीन बनता है, दवा बनता है किसी बीमारी का, तो बायोटेक्नोलॉजी का ही उपयोग करके बनता है। ठीक है, तो इस चैप्टर का इंपॉर्टेंस पता चल गया होगा। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं, डरना नहीं है, बहुत आसान चैप्टर है, बेहद खास चैप्टर है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि Udit Academy नाम से Telegram Channel बना दिया गया है। इस पे क्लासेस के नोटिफिकेशन मिलते हैं। जो भी आज क्लास चल रहा है इसका पीडीएफ नोट्स बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट यहीं मिलेगा। साथ ही साथ अब क्विज़ भी स्टार्ट हो गए हैं, तो आपको क्विज़ भी इस तरीके से देखने को मिलेगा। तो आप टेलीग्राम पर जाइए, Udit Academy सर्च कीजिए और उसको ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए हम लोग आज के क्लास को स्टार्ट करते हैं। आज का क्लास का पहला क्वेश्चन है, अनुवांशिकी यांत्रिकी में अभियांत्रिकी में प्रयुक्त सबसे सामान्य जीवाणु है। तो आपको वर्ड बहुत हार्ड हार्ड लग रहा होगा कि अनुवांशिकी अभियांत्रिकी क्या है। तो भैया इसको इंग्लिश में जेनेटिक इंजीनियरिंग कहते हैं, हिंदी में उसको अनुवांशिक अभियांत्रिकी कहते हैं। जेनेटिक इंजीनियरिंग क्या है, बताया था ना कि जेनेटिक इंजीनियरिंग के कारण ही तो राम का मेहनत करने वाला कैरेक्टर और श्याम का तेज वाला कैरेक्टर दोनों मिला के एक नया इंसान बनाया गया। तो ऐसा ही कुछ क्या किसके कारण हो पाता है, तो जेनेटिक इंजीनियरिंग के कारण होता है, क्योंकि जीन के साथ इंजीनियरिंग करना ही क्या कहलाता है, जेनेटिक इंजीनियरिंग कहलाता है। बस आप इतना मोटा मोटी समझिए, कोई आपको बहुत ज़्यादा डिटेल में वर्ड को नहीं समझना है, ठीक है। जेनेटिक इंजीनियरिंग यानी अनुवांशिकी यांत्रिकी में अभियांत्रिकी में सबसे प्रयुक्त जीवाणु कौन सा है, तो वो है ई कोलाई बैक्टीरिया। कौन सा है, ई कोलाई बैक्टीरिया। ये आपको ध्यान रखना है कि जेनेटिक इंजीनियरिंग में जो सबसे प्रयुक्त होता है जीवाणु सबसे ज़्यादा वो कौन सा होता है, सबसे सामान्य जीवाणु जो है वो कौन सा है, ई कोलाई बैक्टीरिया है। जैसा कि आपको फिगर में दिख रहा होगा ये ई कोलाई बैक्टीरिया का फिगर है। तो आपको ई कोलाई बैक्टीरिया के बारे में क्या जानना है कि बायोटेक्नोलॉजी में इस चैप्टर में ई कोलाई बैक्टीरिया के भाई बहुत ज़्यादा यूज है। तो डायरेक्ट आपको ऐसे भी ध्यान रह जाएगा कि ई कोलाई बैक्टीरिया का जब चैप्टर में ज़्यादा यूज है, चैप्टर में बार बार ई कोलाई बैक्टीरिया रिपीट हो रहा है, तो इसका मतलब है कि अनुवांशिकी अभी अभियांत्रिकी में कौन सा सबसे ज़्यादा प्रयुक्त जीवाणु होगा, ई कोलाई होगा। तो यहाँ पे इस चैप्टर को आपको समझने के नज़रिए से नहीं पढ़ना है, इस चैप्टर को आपको क्वेश्चन के नज़रिए से पढ़िए कि कैसे आपका क्वेश्चन बन जाए, ठीक है। क्योंकि अपन लोग को सिर्फ एंट्रेंस निकालने पर मतलब है, साइंटिस्ट नहीं बनना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाहरी डीएनए को मेजबान कोशिका में लाने हेतु किसका उपयोग कर सकते हैं। जैसे मैंने बोला कि राम का मेहनत करने वाला कैरेक्टर, श्याम का क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, श्याम का क्या था, दिमाग तेज वाला कैरेक्टर, दोनों को निकालना पड़ेगा फिर किसी में डालना पड़ेगा। तो इसी तरीके से बोल रहा है कि कोई बाहरी डीएनए हम लिए और कि जैसे ये डीएनए है और ये कोई कोशिका है, इस डीएनए को हमको इस कोशिका में डालना है, तो आखिर कैसे डालेंगे, किस चीज़ का उपयोग करके डालेंगे, तो जीन गन का उपयोग करेंगे, जी हाँ, और माइक्रोपिपेट, इन दोनों का यूज करते हैं। देखिए ये जो आपको यंत्र दिख रहा होगा ये माइक्रोपिपेट है और ये जीन गन है, तो इस दोनों का उपयोग करके ही किसी बाहरी डीएनए को मेजबान कोशिका में डाला जाता है। तो मेरे ख्याल से आपको समझ में आ रहा होगा, मैं एक बार फिर से समझाता हूँ। देखिए यहाँ पे क्या है कि बाहरी डीएनए को मेजबान कोशिका में लाने हेतु किसका उपयोग कर सकते हैं, तो आपको या तो जीन गन का उपयोग करना है या तो माइक्रोपिपेट, ये दोनों यंत्र है जिसके द्वारा जी बाहरी डीएनए को मेजबान कोशिका में डाला जा सकता है। तो आंसर चला जाएगा दोनों, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है रेस्ट्रिक्शन एंजाइम जाने जाते हैं। देखिए रेस्ट्रिक्शन एंजाइम ये है ना, देखिए आपको दिख भी रहा होगा फिगर में, तो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम जहाँ भी लिखा रहे तो उसका क्या होता है, एक कैंची का फोटो बना रहता है। क्या चीज़ का फोटो बना रहता है? कैंची का। तो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम को आणविक कैंची के रूप में जाना जाता है। किसके रूप में? आणविक कैंची के रूप में। जैसे कि नेक्स्ट स्लाइड में आपको दिख रहा होगा, देखिए ये कैंची का फिगर दिखाया गया है इसलिए ताकि आपको ध्यान में रह जाए कि वो कैंची कहलाता है। इंग्लिश में बोले तो मॉलिक्यूलर सीजर। ऐसा नहीं है कि वो कैंची जैसा दिखता है, ये एक एंजाइम है। क्या है? रेस्ट्रिक्शन एंजाइम। देखिए एंजाइम है और एंजाइम क्या है? एक प्रोटीन है, ये आपको पता है। तो ये एंजाइम क्या काम करता है, जैसे डीएनए को काटना हो तो कोई कैंची से नहीं काटेंगे, तो यही रेस्ट्रिक्शन एंजाइम का उपयोग करके डीएनए को काटते हैं। तो इस कारण से जो भी एंजाइम है रेस्ट्रिक्शन एंजाइम, इसको किसके कैंची, किस चीज़ के रूप में जाना जानते हैं हम लोग? आणविक कैंची के रूप में, क्योंकि डीएनए क्या है? एक अणु है। क्या है? अणु है, और उसको काटते हैं तो इसलिए इसको आणविक, आणविक कैंची, डीएनए मॉलिक्यूल है ना, उस मॉलिक्यूल को हम लोग काटते हैं, इस कारण से इसको आणविक कैंची के रूप में उपयोग करते हैं। ठीक है, तो चलिए अब लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। और इसको रेस्ट्रिक्शन एंजाइम को एक और नाम दिया जाता है, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम को और एक नाम दिया जाता है एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम। क्या नाम दिया जाता है? Endonuclease enzyme. तो आपको क्या समझ में आया इस, इस स्लाइड से कि आपको रेस्ट्रिक्शन एंजाइम को क्या कहा जाता है? रेस्ट्रिक्शन एंजाइम को आणविक कैंची कहा जाता है, आणविक कैंची के रूप में उपयोग किया जाता है। और रेस्ट्रिक्शन एंजाइम का एक और नाम क्या है? एंडोन्यूक्लिएज है। ये क्या काम करता है? तो डीएनए के अणु को यानी डीएनए मॉलिक्यूल को काटने का काम कौन करता है? तो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम। और रेस्ट्रिक्शन एंजाइम कई तरह के होते हैं, कुछ कुछ फेमस रेस्ट्रिक्शन एंजाइम हैं जो कि आपको पढ़ना है और आगे मैं बताऊंगा। ठीक है, तो वीडियो में लगातार बने रहिए और वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुवांशिकी यांत्रिकी को क्या कहा जाता है? अनुवांशिकी यांत्रिकी वही चीज़ है, जेनेटिक इंजीनियरिंग। मैं बोला था ना जेनेटिक इंजीनियरिंग। देखिए यहाँ पे फिगर से आपको समझ में आएगा। जैसे ये डीएनए है, इसका हमको ये पार्ट अच्छा लगा, इस डीएनए का हमको ये क्या कहते हैं ब्लू वाला पार्ट अच्छा लगा। ठीक है, इस डीएनए में जैसे कि देखिए हुआ क्या कि हमको ना मन किया कि ये डीएनए है, इस डीएनए का ब्लू वाला पार्ट क्या है, अच्छा जीन है, कुछ अच्छा कैरेक्टर शो कर रहा है, हमको यहाँ पे इसका नीला वाला काट के वो ब्लू वाला लगा दिए। तो इस चीज़ को ही हम लोग क्या कहते हैं, जेनेटिक इंजीनियरिंग कहते हैं। क्या कहते हैं? जेनेटिक इंजीनियरिंग कर रहे हैं, क्योंकि जीन के साथ ही तो इंजीनियरिंग का खेल खेल रहे हैं, इसलिए इसको जेनेटिक इंजीनियरिंग कहते हैं। और इसी को एक और नाम दिया जाता है रिकॉम्बिनेशन डीएनए टेक्निक। क्या कहा जाता है? Recombination DNA technique. तो अनुवांशिकी यांत्रिकी को क्या कहा जाता है? तो रिकॉम्बिनेशन डीएनए टेक्निक, टेक्निक कहा जाता है। तो शायद आपको समझ में आ गया होगा कि रिकॉम्बिनेशन डीएनए में रिकम्बाइन कर रहे हैं, कंबाइन करना मतलब जोड़ना, रिकम्बाइन मतलब पहले जुटा हुआ था उसको तोड़े फिर उसको कंबाइन किए तो रिकम्बाइन किए, तो इस कारण से इसको रिकॉम्बिनेशन डीएनए टेक्निक कहते हैं। और हिंदी में बोले तो पुनर्योगज डीएनए टेक्निक। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, इनमें से कौन सा रेस्ट्रिक्शन एंजाइम नहीं है। मैंने बोला था ना कि रेस्ट्रिक्शन एंजाइम के बारे में आपको पढ़ना है, तो देखिए यहाँ पे आपको तीन रेस्ट्रिक्शन एंजाइम आपके चैप्टर में है जो कि काफ़ी फेम, मतलब आपके लिए एग्जाम में यही तीन इंपॉर्टेंट है, होते तो काफ़ी हैं लेकिन आपको तीन रेस्ट्रिक्शन एंजाइम के बारे में पढ़ना है। वो कौन कौन सा है, Eco R one, Bam H one और हिंड थ्री। देखिए हिंड थ्री होता है ऐसे, रोमन नंबर में थ्री लिखा होता है, हर जगह जो नंबर लिखा हुआ है वो रोमन नंबर में होता है, लेकिन टाइपिंग नहीं हो पा रहा था रोमन में, तो इसलिए मैंने ऐसे लिख दिया, ठीक है। तो इसके लिए कोई बड़ा, बहुत बड़ा इशू क्रिएट नहीं करना है कि मास्टर को नहीं आता, ऐसा नहीं है, वो टाइप नहीं हो पा रहा है, ठीक है। तो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम कौन सा नहीं है, तो भैया पेक्टिनेज एंजाइम ये रेस्ट्रिक्शन नहीं है, और सब जो बाकी ऊपर तीनों है वो क्या है, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम है। तो आपको इस क्वेश्चन से मतलब ये नहीं है कि क्वेश्चन मतलब क्या याद रखना है इस क्वेश्चन से, इस क्वेश्चन से ये याद रखना है कि तीन रेस्ट्रिक्शन एंजाइम है आपके सिलेबस में, वो है इको आर वन, पहला कैसे पढ़ेंगे, इको आर वन, दूसरा बाम एच वन, तीसरा हिंड थ्री, ये तीनों क्या है, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम है। और कौन सा नहीं है, तो वो पेक्टिनेज एंजाइम नहीं है। देखिए ये इको आर वन है और ये डीएनए का सीक्वेंस है, गुआनिन साइटोसिन थाइमिन, इस तरीके से है ना। तो उसको काटता कौन है, इको आर वन काट रहा है ना, तो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम ही तो काट रहा है ना, तो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम का ये सब टाइप है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है डीएनए को देखने के लिए प्रयुक्त होता है। पता याद रख लीजिए कि डीएनए को आप डायरेक्टली तो देख नहीं सकते हैं, सबसे पहली बात आप माइक्रोस्कोप में ही देख पाएंगे, और माइक्रोस्कोप में भी तभी देख पाएंगे जब उसको स्टेन करेंगे। क्या करेंगे, स्टेन करेंगे। स्टेन करने का मतलब होता है बायोलॉजी में कि उसको कलर करना। क्या चीज़ में, कलर करना। कलर करने के बाद ही दिखेगा। तो वो किस चीज़ में कलर करना पड़ता है, इथीडियम ब्रोमाइड में। अगर किसी डीएनए को देखना है तो आपको इथीडियम ब्रोमाइड में उस डीएनए को कलर करना पड़ेगा, फिर उस पर अल्ट्रावायलेट रे को रिफ्लेक्ट करना पड़ेगा, देन आप उसको माइक्रोस्कोप में देख सकते हैं। और वो किस कलर का दिखेगा, ऑरेंज बैंड दिखेगा। किस कलर का, ऑरेंज कलर का, संतरा कलर का दिखता है, ठीक है। तो डीएनए को देखने के लिए प्रयुक्त होता है कौन सी, इथीडियम ब्रोमाइड। तो आपको शायद समझ में आ गया होगा कि डीएनए को देखने के लिए जो प्रयुक्त होता है वो कौन सी चीज़ का उपयुक्त होता है, इथीडियम ब्रोमाइड को हम लोग यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है डीएनए पॉलीमरेज किससे प्राप्त किया जाता है। देखिए डीएनए पॉलीमरेज एक एंजाइम है जिसको हम लोग टेक पॉलीमरेज भी कहते हैं और टेक डीएनए पॉलीमरेज भी कहा जाता है। सबसे पहली बात डीएनए पॉलीमरेज को और क्या कहा जाता है, तो टेक डीएनए पॉलीमरेज भी कहता है। और इसको प्राप्त किया जाता है किससे, तो थर्मस एक्वेटिकस से। यही एक्वेटिकस में से ही क्या आया, टेक पॉलीमरेज। एक जैसा नाम एक्वेटिकस और टेक एक जैसा थोड़ा लग रहा है ना, तो इस तरीके से निकला है यहाँ से, ठीक है। तो डीएनए पॉलीमरेज जो एंजाइम पाया जाता है वो किसमें पाया जाता है, तो थर्मस एक्वेटिकस में पाया जाता है। तो आपको सीधा सीधी ध्यान रखना है कि टेक पॉलीमरेज किसको कहते हैं, डीएनए पॉलीमरेज को, और ये किससे डेराइव किया जाता है यानी किससे निकाला जाता है, तो थर्मस एक्वेटिकस से निकाला जाता है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है इको आर वन। देखिए यहाँ मिसप्रिंट हो गया है, टी नहीं होगा, यहाँ आर वन होगा।
इको आर वन, ये देखिए इको आर वन यहाँ सही लिखा हुआ है। इको आर वन नामक रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज में सीओ का क्या दर, सीओ का क्या मतलब है या सीओ क्या दर्शाता है। देखिए आपको मैंने बताया था कि रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम है। रेस्ट्रिक्शन एंजाइम को क्या कहा जाता है? मॉलिक्यूलर सीजर कहा जाता है। अनु क्या कहते हैं, क्या कहा जाता है? मॉलिक्यूलर सीजर, यानी क्या? आणविक कैंची, आणविक कैंची रेस्ट्रिक्शन एंजाइम। फिर रेस्ट्रिक्शन एंजाइम के मैंने टाइप बताए, वो कौन कौन से टाइप थे? तीन टाइप आपको ध्यान रखना है, इको आर वन, फिर बाम एच वन, हिंड थ्री। अब उसमें से इको आर वन, ये वाला के बारे में पूछ रहा है कि इको आर वन क्या पूछ रहा है, इको आर वन में वो सी ओ जो है बीच में, उस सी ओ का क्या मतलब होता है? तो आपको फुल फॉर्म याद रखना पड़ेगा। इको आर वन जो एंजाइम है वो किससे निकाला गया है? तो वही बैक्टीरिया याद है जो सबसे ज़्यादा प्रयुक्त बैक्टीरिया है अनुवांशिकी, मतलब ये अभियांत्रिकी में, जेनेटिक इंजीनियरिंग में सबसे ज़्यादा यूज करने वाला बैक्टीरिया कौन सा है? इस्केरिकिया कोलाई। क्या? इस्चेरिचिया कोलाई, पूरा नाम क्या होता है? इस्चेरिचिया कोलाई, और उसको शॉर्टकट में ई कोलाई बोलते हैं। तो ई कोलाई वर्ड जो इको आर वन एंजाइम है उसमें जो सी ओ का मतलब है वो कोलाई है। क्या है? सी ओ एल आई, कोलाई। तो आंसर हो जाएगा डी। क्या? सी ओ एल आई यानी कोलाई। तो इको आर वन में जो सी ओ है उसका मतलब क्या है? सी ओ ओ, सी ओ का मतलब होता है कोलाई, ठीक है। इस तरीके से आपको ध्यान रखना है। Next question, T I plasmid किस में पाया जाता है? तो देखिए टी आई प्लाज्मिड किस में पाया जाता है? एग्रोबैक्टीरियम में। किस में पाया जाता है? एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिनिफेसेंस में। देखिए नाम थोड़ा टेढ़ा है लेकिन आपको ध्यान रखना है, बच्चे छोड़ के जाएंगे और आप यदि टिक कर देंगे तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। हर कोई छोड़ रहा है, आप भी छोड़िएगा तो आप छूट जाइएगा। इसलिए जो बच्चे छोड़ते हैं उसको तो खास करके आपको पढ़ना है, क्योंकि वही तो आपको सिलेक्शन दिलाएगा ना। टी आई प्लाज्मिड किसमें पाया जाता है? तो एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिनिफेसेंस में। किसमें पाया जाता है? एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिनिफेसेंस में। दो तीन बार मेरे साथ बोलिए कि टी आई प्लाज्मिड किसमें पाया जाता है? एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिनिफेसेंस में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा प्लाज्मिड के लिए सही है? देखिए प्लाज्मिड के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं कि ये बैक्टीरिया में सर्कुलर डीएनए है। क्या है? सर्कुलर डीएनए जो पाया जाता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? प्लाज्मिड कहते हैं। उसका काम क्या है? तो प्लाज्मिड बस वही काम करता है, जैसे कि आपको हम समझा दें, यदि आपको बिहार से यूपी जाना है, कहाँ जाना है? बिहार से यूपी, तो बिहार के पटना जंक्शन से लखनऊ जाना है मान लेते हैं, तो लखनऊ, पटना से लखनऊ जाने के लिए आपको किसका जरूरत पड़ेगा? बस या ट्रेन का। आप पैदल तो नहीं चले जाइएगा, पैदल भी जाइएगा तो आपको रोड का जरूरत पड़ेगा, सड़क का, सड़क रहेगा तब तो जाइएगा। पहली बात तो पैदल जाइएगा नहीं, आपको बस या ट्रक का जरूरत है, तो बस या ट्रेन का। तो आपके लिए जो ट्रेन हुआ क्या हुआ, एक साधन हुआ जिस पे आप बैठेंगे, वो आपको बैठाएगा पटना में, फिर वो आपको लखनऊ में उतार देगा। तो ठीक वही काम प्लाज्मिड का होता है, एक जीन को इससे लेता है, फिर दूसरे और मतलब बॉडी में जा करके उसको फिर वो जीन को छोड़ देता है। तो एक तरीके से बस और ट्रेन का काम करता है। तो मेरे ख्याल से आपको अब समझ में आ जाएगा। देखिए ये सेंटेंस पढ़िए, यह जीन स्थानांतरण में सर्वत्र उपयोग में लाया जाता है। तो जी हाँ, प्लाज्मिड का के लिए क्या बात सही है, प्लाज्मिड का काम क्या है, जीन स्थानांतरण करने के लिए। जैसे ये जीन को दूसरे में डालना है तो बस उसके लिए बस या ट्रेन का काम करता है, ठीक है। तो जीन स्थानांतरण में सर्वत्र उपयोग में लाया जाने वाला कौन सा है, प्लाज्मिड है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्राइजीन बॉल कृमि में किस फसल को बचाता है? बॉल कृमि से किस फसल को बचाता है? देखिए क्राइजीन क्या है, जीन का नाम है क्राइजीन, जो कि बेसिलस थुरिनजेनेसिस नाम का बैक्टीरिया है, जो कि ये प्रोटीन है और उसको सिक्रीट करता है। क्राइजीन को कौन सिक्रीट करता है, क्राइजीन किससे निकलता है, तो बेसिलस थुरिनजेनेसिस क्राई प्रोटीन, तो वो बेसिलस थुरिनजेनेसिस बैक्टीरिया से निकलता है। लेकिन आपको वो नहीं पढ़ना है, उतना नहीं डिटेल में जाइए, आप सीधा ये समझिए कि क्राइजीन जो है बॉल कृमि से किस फसल को बचाता है। देखिए सबसे पहले तो ये आपको क्लियर हो गया क्वेश्चन कि क्राइजीन किससे बचाता है। ये जो क्राइजीन है वो किससे बचाता है, तो बॉल कृमि से बचाता है। बॉल कृमि, बॉल वार्म, क्या बॉल वार्म से बचाता है। तो किस फसल को, तो आपको कॉटन के प्लांट को, कपास के पौधे को बचाता है। किसको, कपास के पौधा को। जैसे कि आपको फिगर में दिख रहा होगा कपास का पौधा है, एक तरफ है ऐसा जिससे कि इन्फेक्टेड कॉटन बॉल है, जो कि क्या हुआ है कि इन्फेक्ट हो गया है, लेकिन एक तरफ हेल्दी है, तो हेल्दी वाला अच्छा होता है। तो इसी कॉटन को, इसी कॉटन प्लांट को क्राइजीन इफेक्ट ना करे, बॉलवार्म से बचाने के लिए क्राइजीन का उपयोग किया जाता है। तो क्राइजीन बॉल कृमि से जो फसलों को बचाता है किस फसल में, वो है कपास, ठीक है। चलिए आशा करते हैं समझ में आ रहा होगा। समझ में आ रहा है तो थोड़ा सा चैप्टर हार्ड है, ठीक है। आपको यहाँ पे ये मेंटेलिटी के साथ पढ़ना है कि मेरे को क्वेश्चन बनाना है, एंट्रेंस क्लियर करना है, ना कि पूरे क्राइजीन के बारे में पढ़ने लगेंगे कि क्राइजीन क्या है, क्यों क्राइजीन नाम रखाया, कैसे आया, तो इतना डिटेल में नहीं जाना है। आपको बस एंट्रेंस क्लियर करना है। आप ये करके एक बार एनसीईआरटी पढ़ लीजिए, आपको क्वेश्चन का ट्रेंड पता चल गया कि किस तरीके से क्वेश्चन आएगा आपको, तो फिर आपका काम बन जाएगा। आपका काम बनना चाहिए, बस उतना पढ़िए, ठीक है, इस चैप्टर को खास कर खास करके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, टी डीएनए किस में पाया जाता है? तो टी डीएनए भैया टी आई प्लाज्मिड में पाया जाता है। ये तो क्वेश्चन आपको नाम से पता चल रहा होगा, T DNA T I plasmid में पाया जाता है। तो क्या आपको समझ में आ रहा है कि टी डीएनए किस में पाया जाएगा? टी आई प्लाज्मिड में पाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जेनेटिक इंजीनियरिंग से इस्तेमाल पहला प्रतिबंध एंजाइम का नाम था। देखिए जेनेटिक इंजीनियरिंग वही हुआ कि जेनेटिक अनुवांशिकी अभियांत्रिकी, अगर हिंदी में बोले तो अनुवांशिकी अभियांत्रिकी, इंग्लिश में बोले तो जेनेटिक इंजीनियरिंग, मतलब हेर फेर करना, कोई भी डीएनए है उसके सीक्वेंस को चेंज कर देना, उसमें दूसरा ला के जोड़ देना, तो ये चीज़ हुआ जेनेटिक इंजीनियरिंग। तो इसके लिए जो सबसे पहला प्रतिबंध एंजाइम मतलब रेस्ट्रिक्शन, हिंदी में बोले तो प्रतिबंध, इंग्लिश में बोले तो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम। तो आपको कुछ भी लिख के दे देगा, हिंदी में ही लिखेगा लेकिन रेस्ट्रिक्शन लिख देगा। तो आपको दोनों चीज़ याद रखना है, प्रतिबंध एंजाइम और रेस्ट्रिक्शन एंजाइम, दोनों वर्ड। इसलिए मैं कहता हूँ कि मैक्सिमम बच्चे को इंग्लिश में तैयारी कीजिए, क्योंकि इंग्लिश में आसान होता है। इंग्लिश वाले हिंदी यूज नहीं कर सकते, लेकिन हिंदी वाले इंग्लिश भी यूज करते हैं, ठीक है। तो बस अगर याद जैसा है चलने दीजिए। जेनेटिक इंजीनियरिंग, ठीक है, जेनेटिक इंजीनियरिंग में जो सबसे पहला प्रतिबंध एंजाइम यूज किया गया था वो कौन सा था? इको आर वन। कौन सा था? इको आर वन एंजाइम। क्योंकि इको आर वन एंजाइम क्या, कौन सा एंजाइम है? ये रेस्ट्रिक्शन एंजाइम है, प्रतिबंध एंजाइम है, और ये सबसे पहली बार यूज करने वाला यही है। और ये जो एंजाइम निकाला जाता है किससे निकाला जाता है? इस्केरिकिया कोलाई बैक्टीरिया से। इसी कारण से ना बोला गया कि अनुवांशिकी अभियांत्रिकी में सबसे सामान्य यूज होने वाला, सबसे ज़्यादा यूज होने वाला बैक्टीरिया कौन सा है? तो ई कोलाई बैक्टीरिया है। तो समझ में आया? इस स्लाइड से देखिए क्या समझना है आपको, क्या है जेनेटिक इंजीनियरिंग इस्तेमाल में पहले प्रतिबंध एंजाइम का कौन सा इस्तेमाल किया गया था? तो इको आर वन इस्तेमाल किया गया था। इको आर वन एक रेस्ट्रिक्शन एंजाइम है जिसको हम लोग प्रतिबंध एंजाइम भी हिंदी में कहते हैं। काम क्या है? तो डीएनए के अणु को काटना, आ, मतलब आणविक सीजर के, आणविक कैंची के रूप में काम करता है। और किससे निकाला जाता है? तो ई कोलाई बैक्टीरिया से। और सीओ का मतलब क्या है? कोलाई मतलब है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधे में क्लोनिंग है, क्लोनिंग के लिए क्लोनिंग है तो किस संवाहक का उपयोग होता है? तो देखिए पौधे में क्लोनिंग के लिए दो चीज़ का संवाहक का उपयोग होता है। कौन कौन सा है? पी बी आर तीन सौ बाईस, क्या पी बी आर तीन सौ बाईस, आपको नाम ऐसे याद रखना है, पी बी आर तीन सौ बाईस और टी आई प्लाज्मिड, यही दोनों चीज़ है जिससे कि क्लोनिंग के में मदद मिलता है। वेक्टर के रूप में हम लोग उपयोग करते हैं, क्लोनिंग संवाहक यानी क्लोनिंग वेक्टर के रूप में उपयोग करते हैं। तो आंसर हो जाएगा आपका दोनों। क्या हो जाएगा? दोनों। यानी पौधे में क्लोनिंग है तो किसका संवाहक का उपयोग करेंगे? तो दोनों का, पी बी आर तीन सौ बाईस का भी और टी आई प्लाज्मिड का भी। तो कैसा लगा, समझ में आया? देखिए आपको मैं बता रहा हूँ कि आज का जो लेक्चर था ये काफ़ी मतलब ऊटपटांग वर्ड से भरा हुआ था, मैं जान रहा हूँ, लेकिन आपको मैं क्या बोला, बस उस वर्ड को सुनिए और क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखिए, समझने के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं। अगर समझने के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो आपका तो भाई एक ही चैप्टर में पूरा मंथ गायब हो जाएगा, ठीक है। ये काफ़ी वास्ट चैप्टर होता है। अगर मैं जब हम लोग ऑफलाइन क्लास में पढ़ाते हैं तो ये काफ़ी अच्छे तरीके से पढ़ाते हैं और कम से कम दस से पंद्रह क्लास लगते हैं, तो आपको उतना नहीं समझना, अभी आपके पास उतना समय, समय नहीं है। आपने देखा, फिर ऊपर से एन सी ई आर टी को थोड़ा थोड़ा पढ़ लीजिए इस चैप्टर को, और पढ़ने के बाद आपका निश्चिंत रहिए, क्वेश्चन एग्जाम में बन जाएगा। और इसका पार्ट टू आएगा, पार्ट टू भी बढ़िया से देख लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिए। और अगर समझ में आ गया मेरे बात तो आप एक बार लिख दीजिए कि यस सर समझ में आ गया, क्योंकि आज का वीडियो काफ़ी टफ था, मेरे, मेरे ख्याल से आप लोग के लिए काफ़ी टफ रहा होगा, लेकिन कोई टफ वाली बात नहीं है, मैं बोल ही रहा हूँ कि करना क्या है।
आपको क्वेश्चन पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है, आपका सही हो जाएगा, क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक है। और चलिए हम बता देते हैं, Udit pharmacy classes play store पे ऐप है, वहाँ पे आपको basic solution of D pharma entrance exam मिल जाएगा। यहाँ पे फिजिक्स, केमिस्ट्री, Biology, मैथ सभी के नोट्स अवेलेबल हैं, सिर्फ नोट्स हैं, हैंड रिटन नोट्स हैं और साथ ही साथ previous year MCQ and model paper हैं। और इतने ही चीज़ें हैं, ये आपके लिए बेसिक तरीके से हम लोग कम समय में तैयारी के लिए तैयार किए थे ताकि आपको कुछ हेल्प मिल जाए। और अगर आप लेना चाहते हैं तो इस नंबर पे कांटेक्ट कीजिए, आपको मात्र 300 के प्राइस पे मिल जाएगा अगर कोई दिक्कत है तो, ठीक है। चलिए मिलते हैं फटाफट पार्ट टू में। पार्ट टू के लिए फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो को लाइक करके कमेंट कीजिए कि यस सर समझ में आ गया और पार्ट टू देखना है तो ओके। चलिए मिलते हैं, बाय नेक्स्ट वीडियो में।